जब ये गहरा हो जाएगा तो हम उसे अंदर डाल देंगे।
देखो, नहीं, शायद शायद हमें पुलिस को फोन करना चाहिए था।
मैं तुम्हें मार दूंगी यहाँ जाने से पहले, समझे?
देखो किसका असली रंग सामने आ रहा है।
देखो, पर्सनल मत हो तुम। मुझे अपने बेटे की रक्षा करनी है और मैं जेल में ये चीज नहीं कर सकती, समझे?
हो सकता है कि मैं मैं कहूंगा कि यह मेरी गलती है, मैंने इसे मारा।
ये मैटर नहीं करता, मैं भी शामिल हूँ। जैसे उन्हें पता चलेगा कि मैं हूँ, वो मुझे दूर कर देंगे इनसे। देखो, ये कोई पहला आदमी नहीं है जिसे मैंने मारा है और मुझे बुरा नहीं लग रहा। देखो, मुझे नहीं पता कि मैं बुरी इंसान हूँ कि नहीं हूँ, लेकिन मैं नहीं मैं नहीं कर सकती इन सब चीजों के बारे में बात। मेरे पास मेरा बेटा है, उसे मेरी जरूरत है, बस मैं यही जानती हूँ। तुम्हारे पास कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे किसी भी चीज की जरूरत नहीं?
नहीं, मैं नहीं जानता।
ठीक है, तो अब तुम्हारे पास एक है और वो मैं हूँ। तुम्हें मुझे देखना है। वो आदमी जिसे तुमने मारा और जिसके लिए तुम जेल गए, वो कौन आदमी था? हाँ,
बचपन में मैं जूवी के अंदर था और जब बूढ़ा हुआ तो जेल में। ऐसी है मेरी कहानी। जब पिछली बार बाहर आया था तो मैं फर्श ठीक करने का काम करता था। तुम जानती हो, वो भी वो भी एक पुनर्वास का कार्य था और मैं उससे कोई पैसे नहीं कमा रहा था। वो सामाजिक सेवा के लिए था। एक दिन जब मैं काम पर था, मुझे एक सूटकेस मिला। तब पहली बार मुझे महसूस हुआ कि मेरे पास भी विकल्प हैं। मुझे भी महत्वाकांक्षा हुई जिसको मैं जानता भी नहीं था, लेकिन मुझे अच्छा लगा। मुझे लगा कि मैं अपना बिजनेस शुरू कर सकता हूं। मुझे उसी समय समझ लेना चाहिए था, लेकिन मैंने बॉस से कहा, मैं उन्हीं का काम कर रहा था उस वक्त। मुझे बिजनेस के बारे में कुछ पता नहीं था और वो अपना बिजनेस चला रहे थे। उन्होंने मेरी बात सुनी भी, लेकिन बस तभी तक जब तक सूटकेस के मालिक को पता नहीं चला कि सूटकेस गायब है। वो सीधे उसके पास गया और उसने मेरी तरफ इशारा किया। उन्हीं का एक आदमी आधी रात को मेरे घर में घुस आया। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि मेरे पास भी गन हो सकती है।
तुमने गोली मार दी।
हाँ। फिर मैंने उसे छुपा दिया। यहां पर आ गया और अंदर रहने लगा, क्योंकि मुझे पता था कि बॉस या कोई और मेरे पीछे आएगा। जैसे ही उनको पता चलेगा कि सूटकेस गायब है, पैसे को कोई नहीं भूलता है।
तो मैं बचता रहा। बीस साल तक जेल में बैठकर। जब मैं जेल से बाहर निकला, यहां आया तो मैंने देखा कि
तुमने रखा था।
तुम्हारे कमरे से पहले ये किसका कमरा था?
<laughs> मुझे पता था कि तुम जेल गए ही नहीं थे।
क्या तुम्हें पता है, तुमने बिना जाने ही मेरे पैसों को सुरक्षित रखा यहां पर। ये तुमने अच्छा काम किया, इसके लिए मैं शुक्रगुजार हूं।
शुक्रिया।
तुम जानती हो कि मामला उलझ गया, लेकिन तुम्हारे साथ बांट सकता हूं। तुम, मैं, मैं, तुम, हम इसे बांट सकते हैं। ऐसा तो हो ही सकता है ना?
ये सेम बात तो नहीं है ना?
नहीं नहीं, ये अलग है। डोना, कल की रात मेरे लिए कुछ थी। मुझे पता नहीं था कि इतनी सारी गड़बड़ हो सकती है यहां, लेकिन यह तथ्य नहीं बदलता है कि यह मेरे लिए विशेष था। मुझे तुम अच्छी लगने लगी हो। तुम्हें बस एक शब्द कहना है।
अब एक बार में सिर्फ एक चीज ठीक है? मैं मैं नहीं कह रही हूँ नहीं, मैं बस।
मैं समझता हूं, समझता हूं मैं। हम्म, तुम क्या कहती हो? तुमने किसका खून किया था?
वो मेरे पिताजी थे।
ओह,
हाँ, जब मैं अठारह साल की थी। मुझे पता था कि ये लोग मुझे यूज़ करेंगे, तो मैं एक बस में कूद गई और मैं एक ऐसे शहर चली गई जो कि बहुत ही छोटा था, और नाम बदल लिया मैंने।
तुमने ऐसा क्यों किया?
और उस रात मैंने डिसाइड किया कि सब कुछ बहुत हो गया अब। ये क्या है?
वो दूर नहीं गया होगा।
दूर जाने के लिए उसके पास बहुत समय है, वो पुलिस के पास भी जा सकता है कमीना।
उसके गले में छेद हो गया है, शायद खून बह रहा हो।
हमें उसे कोई भी मौका नहीं देना चाहिए। वो देखो।
बाप रे,
कैम, अपना हाथ उसकी गर्दन पे रखो, वो अभी भी गले से सांस ले रहा है।
Oh shit.
ये क्या है?
चलो जल्दी जल्दी निकलो यहाँ से, जल्दी।
ठीक है। Shit.
शिट।
चलो।